Hello everyone, welcome to my channel Pooja ma'am chemistry. आज बेटा मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ किसके रिगार्डिंग। तो अब जो है आज हो गई है तीन तारीख, ठीक है। आपके पास बचा है चार, पाँच और छः। जल्दी आपका एडमिट कार्ड भी रिलीज़ हो जाएगा। ओके, सो तीन दिन का समय है आपके पास बीच में, और अब आपको अपने पूरे सिलेबस का रिविजन करना है। तो मैं बात करूँगी कि कैसे आप पूरा अपना पूरा होल सिलेबस रिवाइज कर सकते हैं एक दिन के अंदर, ठीक है। मान लो इन तीन दिनों से मैं इन तीन दिनों में से मैं एक दिन आपका अलॉट करती हूँ chemistry के लिए, तो आप किस तरीके से अपना पूरा सिलेबस रिवाइज करें। पूरा सिलेबस रिवाइज करने के लिए बेटा आप लोगों को क्या करना है, जो लास्ट टाइम का जो आपका रिवीजन होगा उसमें आपको करना कैसे है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, आपको अपने सारे नोट्स को कंपाइल करना है। जो भी जिस चैप्टर का आपने मेरी वीडियो देखी, आपने कहीं से पढ़ा, जो भी है आपने अपने नोट्स बनाए होंगे, आप अपने उन नोट्स को कंपाइल करिए, उनको इकट्ठा करिए। साथ में आप रखिए अपनी एनसीईआरटी को, साथ में आप रखिए अपनी एनसीईआरटी को। पहले चैप्टर से आप शुरू करेंगे। फर्स्ट चैप्टर को जो है आप अपने नोट्स को ओपन करिए, जो भी आपने नोट्स बनाए हैं साइड बाय साइड आप एनसीईआरटी को भी जो है अपने साथ में रखेंगे। सबसे पहले आपको उस चैप्टर की समरी को रीड करना है। सबसे पहले बेटा उस चैप्टर की समरी को रीड करो ताकि आपको उस चैप्टर के बारे में सारी चीज़ें रिकॉल हो जाएं। उसके बाद जो आपके नोट्स हैं और जो एनसीईआरटी है उसको साथ साथ में रखना। पहला पन्ना खोलना, ठीक है, अपना नोट्स में देखना। नोट्स को एक एक लाइन को नहीं पढ़ना आपको, ना तो एक एक लाइन को पढ़ना है, ना ही आपको एक एक वर्ड को पढ़ना है, लेकिन उस पन्ने में क्या लिखा है जैसे ही आपकी नज़र पड़ेगी तो आपको पता चलेगा कि मैंने इस पन्ने में क्या लिखा है। तो वो चीज़ें अगर आपको आती है बहुत अच्छी बात है। अगर उस पेज में कोई चीज़ ऐसी है जो आपने हाईलाइट की है या फिर उसको बहुत इंपॉर्टेंट कुछ लिखा था, कोई फॉर्मूला है, फॉर एग्जाम्पल आप फिजिकल chemistry कर रहे हैं तो उसमें जो है कोई फॉर्मूला लिखा है, कोई डेफिनेशन लिखी है, कोई लॉ लिखा है, तो उस पर आप जो है स्ट्रेस दीजिए, उसको दोबारा से पढ़िए, ध्यान से उसको देखिए उस पेज में, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जो हाईलाइटेड है। तो इस तरीके से बेटा एक एक पन्ने को आप पलटते हुए चलेंगे। आपका टारगेट होना चाहिए कि एक से डेढ़ घंटे के अंदर जो है मैक्सिमम वन आवर, वन टू जो है डेढ़ घंटा, एक से डेढ़ घंटे के अंदर जो है आप उस चैप्टर का जो है एक थोरो रिविजन, मतलब एक जो है क्विक रिविजन टाइप में आप कर ले, जिसमें चैप्टर के हर एक लाइन, हर एक पन्ने पर आपकी नजर गई हो, कोई हाईलाइटेड चीज़ हो, कोई फॉर्मूला था, कोई नेम रिएक्शन थी, ठीक है, कोई एक्सेप्शन था, तो वो आपकी नज़र से छूटा ना हो। उस चैप्टर के को आपने इस तरीके से रिवाइज किया, आपने पहले अपने नोट से रिवाइज किया, ठीक है, उसके बाद आपने जो है एनसीईआरटी से उसको रिवाइज किया, जो हाईलाइटेड चीज़ें थी, जो उसमें इंपॉर्टेंट फार्मूला थे, अगर कोई नेम रिएक्शन थी, कोई एक्सेप्शन थी, वो सब आपने उसमें रीड आउट कर लिया। ओके बेटा, अब आपको क्या करना है, इसी तरीके से वन बाय वन आपको पूरे सिलेबस के अपने सारे चैप्टर्स करने हैं। इसी तरीके से वन बाय वन आपको अपने पूरे सिलेबस के सारे चैप्टर, जो बड़े चैप्टर्स हैं उनमें आप एक घंटा लगाइए, जो आपके छोटे छोटे से चैप्टर्स हैं उनको आप बीस मिनट में भी रिवाइज जो है कर सकते हैं। मैं फिर से बोल रही हूँ, हर एक लाइन को, हर एक वर्ड को नहीं पढ़ना है, जस्ट पेज के ऊपर नजर डालनी है, उसमें क्या लिखा है आपको आता है, बहुत अच्छी बात है।
अगर कोई किसी पेज में कोई ऐसी चीज़ है जो आपको नहीं आती या फिर आपको उस टाइम आती थी, आप भूल गए, आप उसको अभी पढ़ लीजिए, आप उसको अभी पढ़ लीजिए। अगर कुछ हाईलाइटेड है, आपने कुछ हाईलाइट किया था नोट्स बनाते टाइम, उसको जो है ज़रूर रीड करें। कोई फॉर्मूला है, कोई डेफिनेशन है, कोई लॉ है, ठीक है, कोई एक्सेप्शन है, ऐसी कोई भी चीज़ अगर उसके अंदर लिखी हुई है तो आप उसको जो है हाईलाइट कीजिए। इस तरीके से तो बेटा आप अपना जो है पूरा जो है सिलेबस जो है वाइंड अप करेंगे। अब सवाल आता है कि सवालों के बारे में, तो अब ऐसा तो है नहीं कि तीन दिन में जो है आप तीनों सब्जेक्ट के सारे क्वेश्चंस कर लेंगे, नहीं कर पाएंगे। तो आप जो मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं आप उसको करते रहिए। जो पीवाईक्यूज की प्रैक्टिस आप लोगों ने की है तो वो पीवाईक्यूज की पीडीएफ आपके पास होगी, आपने क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, वो चीज़ें आपके पास होंगी। आप क्या करेंगे, आप अभी लास्ट मोमेंट पे अपने मॉक टेस्ट, जितने आपने मॉक टेस्ट किए हैं, जितने भी मॉक टेस्ट किए हैं उनको आपको रिविजन करना है, उनका आपको रिविजन करना है। जो भी मॉक टेस्ट है उसमें क्वेश्चन देखो, उसका सॉल्यूशन देखो कि अच्छा क्वेश्चन देखो आपको आता है, सॉल्यूशन कैसे कैसे था, ठीक है, थोड़ा उसको सोचो, उसके बाद आगे बढ़ जाओ, उसके बाद आगे बढ़ जाओ। फिर आप इसी तरीके से हर एक क्वेश्चन जो भी आपका सॉल्व किया है उसको देखते चलो, ठीक है, उसको क्वेश्चन को पढ़ते ही आपको माइंड में क्लिक करेगा इसको मुझे कैसे सॉल्व करना है। अगर आप आपको आता है आप आगे बढ़ जाओ। कोई सवाल बीच में ऐसा आता है जिसका कॉन्सेप्ट अभी आप जो है उस टाइम किया था बट अभी भूल गए, तो आप उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को हाथ से करिए। इस तरीके से आपने जितना भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस की की है, पीवाईक्यूज और जितने भी मॉक टेस्ट लगाए हैं उन क्वेश्चंस का भी आप एक क्विक रिविजन कर सकते हैं। उससे क्या होगा, जो भी अलग-अलग वैरायटीज़ के क्वेश्चंस आए थे, कुछ नए टाइप का सवाल आया था, तो वो आपकी आंखों से अभी लास्ट टाइम में निकल जाएगा। तो पूरा सिलेबस और सारा जितना प्रैक्टिस आपने की है उसको अभी लास्ट टाइम में नज़रों के सामने से निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि एग्जाम वाले दिन जो है उन तीन घंटे बीस मिनट के अंदर जो पचास सवाल आपके chemistry के आएंगे, उन पचास सवालों में जितना आपने अभी तक अपना जो है एफर्ट्स को जो है पुट इन किया है उसका आउटपुट आपका वहां पर निकले। जितना आपने पढ़ा है, जो नोट्स बनाए, जो थ्योरी पढ़ी है, ठीक है, जितनी आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस हुई है, तो जितने कॉन्सेप्ट्स आपने लर्न किए हैं, जितनी चीजें आपने सीखी है, उसको लास्ट टाइम पर आंखों के आगे से निकालना बहुत जरूरी है, ताकि वो चीजें रिसेंटली आपकी नजरों के सामने से गुजरी हुई होंगी तो कोई चीज ऐसी नहीं होगी जिसको आप उस दिन भूल जाएंगे। तो ये है तरीका जिससे आप कर सकते हैं अपने पूरे सिलेबस को रिवाइज एक दिन के अंदर। सिर्फ एक दिन काफी है इसके लिए, एक दिन जो है सफिशिएंट है। एक दिन में आप chemistry का क्विक रिविजन इस तरीके से कर पाएंगे। तो सभी लोग जो है मुझे बताएंगे कि क्या जो है उनका चल रहा है स्टेटस क्विक रिवीजन का, और अगर जो है किसी ने स्टार्ट नहीं किया है तो उसको प्लीज करिए क्विकली जो है पूरे सिलेबस का रिवीजन, और साथ ही साथ जो पीवाईक्यूज और मॉक टेस्ट लगाए हैं उनको क्वेश्चंस को एक बार फिर से देखना, ओके। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कैसी लगी आपको ये स्ट्रैटेजी, ठीक है। ये स्ट्रैटेजी मैंने खुद अपनाई है, ठीक है। इसी तरीके से मैं अपना क्विक रिवीजन हमेशा से करते आई हूँ जब भी मैंने कोई एग्जाम दिया है। इसका फायदा होता है, ठीक है। फायदा ये होता है कि जितना हमने पूरे साल में या फिर दो साल में हमने जो तैयारी उस पेपर के लिए की होती है, जितना हमने पढ़ा होता है, जितना जो समय हमने लगाया था, ठीक है, लास्ट टाइम पर वो हमारी नज़र से आगे से निकल कर जाता है, तो पेपर में अगर वो चीज़ आती है तो हम कभी उसको भूलते नहीं हैं। मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैं उसको देख कर गई, जो मैंने चाहे छः महीने पहले पढ़ा था, कोई क्वेश्चन सॉल्व किया था, मैं उसको नज़र के आगे से एक बार देख कर गई, अच्छा ऐसे ऐसे था, और वो जो है वहाँ पर बच्चा आ जाता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है, हम पढ़ते टाइम उनको सॉल्व करते हैं, लंबा समय हो जाता है, हम कॉन्सेप्ट भूल जाते हैं, है ना। तो उसको जो है नज़र के आगे से अभी आपको उसको देख कर जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो जुड़िए मेरे चैनल से, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही, ठीक है, बेहतरीन वीडियोस मैं आपको जो है देती रहूँगी, स्ट्रैटेजी के रिगार्डिंग, प्लानिंग के रिगार्डिंग, कैसे जो है आप पेपर की बेहतर से बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपकी लेती हूँ लाइव क्लासेस, जो कि मॉर्निंग टेन थर्टी ए एम अभी मॉक टेस्ट चल रहा है, शाम को मैं आपको देती हूँ स्पेशल सेशन। ओके, तो इसके साथ ही मैं लेती हूँ आप सब लोगों से अलविदा, बाय बाय।